हेलो my dear friend, स्वागत आप सभी का टारगेट सिविल सर्विसेज प्लेटफॉर्म पे। सो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे सेट नंबर 38 की, ठीक है। इससे पहले जितने सेट हैं वो सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक बना दी, अलग से प्लेलिस्ट बना दी, वहाँ से जाकर आप स्टडी कर सकते हैं। साथ में आए जो भी यूपी पीसीएस या फिर औरों की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए हमने अलग से चैनल बना दिया है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो वेरी इंपॉर्टेंट है 2021 यानी UP triple S C PET examination, जिसमें आपके जीके जीएस के क्वेश्चन शामिल हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। वीडियो को पूरा वॉच जरूर कर दीजिएगा, okay. So friend first question है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास में पंचायतन शब्द किसे निर्दिष्ट करता है? देखिए ये आपके पीसीएस एग्जाम में है, ठीक है। तो ये पीसीएस के एग्जाम की जो क्वेश्चन है ना, अब ये यूपी पेट यानी आपके यूपी ट्रिपल एक्स एग्जाम में पूछे जाएंगे। सो फ्रेंड यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी मंदिर रचना शैली की बात हो रही है। पंचायतन एक प्रकार की मंदिर रचना शैली है, यानी महाराष्ट्र में रत्नागिरी जिले में स्थित श्री वांडेश्वर मंदिर इस शैली का एक उदाहरण है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, यानी अमोघ वर्ष की बात हो रही है। ये क्या है? अमोघ वर्ष अपने पिता के अभियानों में श्रीमावन नामक स्थान पर सैनिक छावनी में पैदा हुआ था, ठीक है। इसके पिता राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय थे, जो उत्तर भारत के अभियानों से लौट रहे थे, यानी वापस आ रहे थे। सो फ्रेंड नोट करते चलिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसने पट्टा एवं काबुलियत की प्रथा प्रारंभ की? ठीक है, यहाँ पे देखिए दो चीज का नाम आ रहा है, पट्टा एवं काबुलियत की प्रथा प्रारंभ की। यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी गियासुद्दीन खिलजी। समझ रहे हैं फ्रेंड, वेरी इंपॉर्टेंट है ये आपका क्वेश्चन। सॉरी फ्रेंड, इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी ऑप्शन डी, ठीक है, शेरशाह। शेरशाह ने किसानों को सुविधा देते हुए यह निश्चित कर दिया कि किसान को किस भूमि पर कितने समय के लिए खेती करनी है। किसानों को सरकार की ओर से पट्टे दिए जाते थे, जिससे उनको वर्ष में निश्चित लगान देना पड़ता था। किसान काबुलियत पत्र तथा पट्टे को स्वीकार करता था। सो फ्रेंड यहाँ से मिसप्रिंट हो गया, ठीक है। तो काबुलियत एवं प्रथा की जो प्रारंभ किया था वो शेरशाह यानी शेरशाह सूरी के नाम से, ओके। यहाँ पे गयासुद्दीन खिलजी जो है ये रॉन्ग ऑप्शन है, अलाउद्दीन खिलजी रॉन्ग ऑप्शन है, फिरोज शाह तुगलक रॉन्ग ऑप्शन है, ठीक है। तो सॉरी फ्रेंड यहाँ से मिस हो गया, ओके। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई? सब यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी अलाउद्दीन खिलजी। अगर हम बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी ने राजस्व सुधारों के अंतर्गत सर्वप्रथम मिल्क इनाम एवं वक्फ के अंतर्गत दी गई भूमि को वापस लेकर उसे क्या है, खालसा भूमि में परिवर्तन कर दिया, यानी इसमें डाल दिया। ओके, तो यहाँ पे Alauddin Khilji is right option होगा। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही है? ठीक है, चलिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी वेलेजली, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है और ये तीनों क्या है, रॉन्ग है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी गुप्त का। अगर हम बात करें तो भारत में भागवत धर्म यानी वैष्णव धर्म का चरमोत्कर्ष या चौथी पांचवीं शताब्दी में गुप्तों के शासनकाल में हुआ। वैष्णव धर्म को गुप्त शासकों ने राजधर्म बनाया तथा देवगढ़ यानी झांसी, भीतरगांव, कानपुर एवं तिंगवा जबलपुर मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध विष्णु मंदिरों का निर्माण कराया। गुप्त राजाओं ने परम भागवत की उपाधि धारण की। ठीक है, तो एक क्वेश्चन बन गया ना, गुप्त राजाओं ने परम भागवत की उपाधि धारण की, ये आप नोट कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एलिफेंटा के प्रसिद्ध शैल को काट कर बनाए गए मंदिर का श्रेय दिया जाता है। शैल माने क्या है, पत्थर को काट कर। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी राष्ट्रकूटों को। अगर हम बात करें तो एलिफेंटा बम्बई के समुद्र में स्थित एक द्वीप है जो समुद्र तट से लगभग पाँच किलोमीटर समुद्र के अंदर है, जहां राष्ट्रकूटों के शासनकाल में एकाश्म पत्थरों को काटकर मंदिरों का निर्माण किया गया। ये पहाड़ी हाथी के आकार का होने के कारण एलिफेंटा कहलाता है, जिसमें राष्ट्रकूट काल में गुफाओं का निर्माण किया गया जो हिंदू धर्म से संबंधित है। सर्व प्रमुख मूर्ति शंकर की, जिसमें शिव विवाह का अंकन किया गया है, ये भी नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय में विश्वास नहीं रखता? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द जुड़ा हुआ वेरी इंपॉर्टेंट है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी जैन धर्म की बात हो रही है। विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में जैन धर्म विश्वास नहीं करता, चूंकि जैनों ने किसी भी प्रकार की हिंसा को सर्वथा त्याज माना है। विश्व विनाशकारी प्रलय में हिंसा का बोध होता है। तो option B is the right option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशनल की स्थापना कब हुई थी? सो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी यानी सॉरी ऑप्शन डी, ठीक है, 1906 ईस्वी में 15 अगस्त 15 अगस्त 1906 ईस्वी को नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना हुई थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इजराइल की उभयनिष्ठ सीमाएं हैं।
तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है, यानी लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र। देखिए पीसीएस एग्जाम में पूछा जा चुका, जो भी बच्चे पीसीएस में बैठे हैं उन्हें अच्छी तरीके से मालूम होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के कटोरे के क्षेत्र का नाम बताइए। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी कृष्णा गोदावरी डेल्टा। ये पूछता है कई बार, ठीक है। चावल की फसल के लिए चिकनी उपजाऊ मिट्टी यानी गर्म जलवायु तथा 75 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वर्षा तक की आवश्यकता होती है। कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र चावल की उपज के लिए उपयुक्त है, इसलिए इस क्षेत्र को चावल के कटोरे के नाम से जाना जाता है, यानी इसको चावल के कटोरे के नाम से जाना जाता है, Krishna Godavari delta. Okay, so next question की तरफ बढ़ते हैं। छोटा नागपुर पठार है, ठीक है। अब देखिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी एक अग्र गंभीर। बिहार के मैदानी क्षेत्र के ठीक दक्षिण में 150 मीटर की समोच्च रेखा से छोटा नागपुर के पठार का आरंभ होता है। रोहतास के कैमूर पहाड़ी के अलावा वह समस्त क्षेत्र छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत आ जाता है। उत्तर पूर्वी भारत की ओर फैले प्रायद्वीपीय भारत का ये एक हिस्सा है, यानी प्रायद्वीपीय भारत का ये एक हिस्सा है। कहाँ पे? उत्तर पूर्वी भारत की ओर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी 170, यानी भारतीय संविधान का अनुच्छेद 170 या उपबंध करता है कि अनुच्छेद 333, ठीक है, के उपबंधों के अधीन रहते हुए प्रत्येक राज्य की विधानसभा उस राज्य में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने हुए 500 से अधिक 60 से अन्यून यानी 60 से कम सदस्यों से मिलकर बनेगी। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने को घोला जा सकता है। जी हाँ, यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है सोने के बारे में, ठीक है। सोने को घोला जा सकता है, किसमें घोला जा सकता है, ये क्वेश्चन है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी सल्फ्यूरिक और नाइट्रिक के मिश्रण में। वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसे घोलने के लिए अम्लराज का निर्माण किया जाता है, यानी अम्लराज सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिड के मिश्रण से ही बनता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, मानव अधिकारों की अवधारणा का प्रमुख बल है। अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी मानव गरिमा पर। मानव अधिकारों की अवधारणा का प्रमुख बल मानव होने के नाते मानव गरिमा पर है, यानी इसका आशय गरिमापूर्ण जीवन जीने से है। समझ गए। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
स्वतंत्रता प्राप्त के बाद भारत में सबसे अधिक वृद्धि हुई, किसमें वृद्धि हुई? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी गेहूं में। ये करीब बात हो रही है उन्नीस सौ ईस्वी के बारे में बात हो रही है। सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई वो गेहूं में हुई थी। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसके जल में घुलने से उष्मा उत्पन्न होती है? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी कैल्शियम डाइऑक्साइड के बारे में बात हो रही है, यानी सी ए ओ, ठीक है। इसे विवक लाइम यानी बिना बुझा चूना भी कहते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है। ये एक अक्रिस्टलीय सफ़ेद ठोस है, ठीक है। कैसा है ये? अक्रिस्टलीय सफ़ेद ठोस है, ये भी याद रखिएगा, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो पौधे नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, जहाँ पे नमकीनी मिट्टी पाई जाती है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी हेलोफाइट। हेलोफाइट अगर हम हिंदी में कहें तो लवणो मृदोभिद यानी हेलोफाइट ऐसे पौधे जो सीमित पानी में लवणता की अधिकता वाली जगह पर उगते हैं। मरुस्थल में उगने वाले पौधों को जीरोफाइट कहते हैं। जल में उगने या तैरने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट्स कहते हैं, यानी जलोद्भिद हिंदी में उसे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। संवहनी पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी जाइलम टिश्यू की बात हो रही है। जाइलम को प्राय काष्ठ भी कहते हैं। ये संवहनीय ऊतक है। इसके दो मुख्य कार्य यानी दो फंक्शन है, जल एवं खनिज लवणों का संवहन एवं यांत्रिक दृढ़ता प्रदान करना, यानी पौधे की आयु की गणना जाइलम ऊतक के वार्षिक वलय को गिनकर की जाती है। पौधे के आयु के निर्धारण की ये विधि डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहलाती है। क्या कहलाती है? डेंड्रोक्रोनोलॉजी। ओके, नोट कर लीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कमरे को ठंडा किया जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी संपीड़ित गैस को छोड़ने से क्या है, कमरे को ठंडा किया जा सकता है। एयर कूलर में संपीड़ित गैस ही प्रयुक्त होती है जिससे किसी कमरे का या अन्य स्थान को ठंडा किया जा सकता है। सो फ्रेंड ये रही वीडियो, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो यार, कमेंट नहीं आ रहे, व्यूज़ नहीं आ रहे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। ये कंप्लीट हम आपका UPSSC exam clear कराएंगे, ओके, इसी चैनल से। और जो भी पीसेस के हैं वो हमारे नेक्स्ट चैनल पे यानी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर कंप्लीट स्टडी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।